Hello everyone, you welcome to my channel my English book. और आज के वीडियो में मैं आपके लिए कंप्लीट डिटेल्स लेके आई हूँ UPTET 2021 के बारे में। UPTET 2021 का जो नोटिफिकेशन है वो फरवरी या मार्च तक आ सकता है और करीब इक्यावन हज़ार पदों पर इसकी वैकेंसी आएगी। तो UPTET 2021 के बारे में मैं कंप्लीट डिटेल आपके लिए लेके आई हूँ। इसमें मैं आपको बताऊंगी कि कौन इसमें अप्लाई कर सकता है, बीएड चाहिए या बीटीसी चाहिए, सिलेबस क्या है, इसके लिए आपको कौन सा सिलेबस पढ़ना होता है और कितने मार्क्स आपको चाहिए कि आप इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर सकें। तो शुरुआत करते हैं। यूपी टेट का full form Uttar Pradesh teacher eligibility test होता है। ये एक स्टेट लेवल एग्ज़ाम है। तो इसमें जो एलिजिबिलिटी है पहले हम वो देख लेते हैं। देखिए, इसमें दो लेवल होते हैं। एक होता है क्लास फर्स्ट से क्लास फिफ्थ तक और दूसरा होता है क्लास सिक्स्थ से क्लास एट तक। ये दो लेवल होते हैं। इसमें अगर कोई पर्सन चाहे तो सिर्फ इसमें अप्लाई कर सकता है, अगर कोई पर्सन चाहे तो सिर्फ इसमें अप्लाई कर सकता है और अगर कोई दोनों में अप्लाई करना चाहे तो वो दोनों में भी अप्लाई कर सकता है। तो इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या है? Graduation plus BTC. बीटीसी को डीएल एड भी बोलते हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश में इसको बीटीसी बोलते हैं। और अगर कोई कैंडिडेट जो फाइनल ईयर में है वो भी इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं। अगर आपके पास ये क्वालिफिकेशन नहीं है तो एक और ऑप्शन है, ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन 50% मार्क्स के साथ होनी चाहिए, प्लस आपका बीएड होना चाहिए। अगर आपके पास ये एलिजिबिलिटी है then you can fill your form for UP TET. Exam को लेकर थोड़ी इंपॉर्टेंट बातचीत देख लेते हैं। इसमें 150 मिनट दिए जाते हैं एग्जाम को करने के लिए। सभी क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होते हैं और कोई भी निगेटिव मार्किंग इस पेपर में नहीं होती है। अब बात करते हैं हम सिलेबस की। ये क्लास फर्स्ट से लेकर के क्लास फिफ्थ तक जो अप्लाई कर, करना चाहते हैं उनके लिए ये सिलेबस है। तो इसमें 150 क्वेश्चन आएंगे, एक नंबर का एक क्वेश्चन है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो 150 क्वेश्चन, एक नंबर का एक क्वेश्चन, तो आपके 150 मार्क्स का पेपर ये हो जाएगा। तो इसमें सबसे पहले सीडीपी आती है। सीडीपी से आपसे 30 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एक होता है लैंग्वेज वन जिसमें होता है हिंदी। हिंदी में से आपसे 30 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और लैंग्वेज सेकंड, इन तीनों में से कोई एक आपको चूज करनी है और जो भी लैंग्वेज आप चूज करेंगे उससे रिलेटेड आपसे 30 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। मैथ से आपसे 30 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और ईवीएस से भी आपसे 30 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो टोटल आपके 150 क्वेश्चंस हो जाते हैं। ये मैंने आपको सिर्फ अभी इतना बताया, मैं आगे वीडियो के एंड में इसको डिटेल में भी आपको बताऊंगी। ऑफिशियल जो आ, साइट पर पीडीएफ है मैं उसके थ्रू आपको दिखाऊंगी जो इसका ऑफिशियल सिलेबस है। तो ये क्लास फर्स्ट से क्लास फिफ्थ के लिए हो गया।
अभी हम देख लेते हैं क्लास सिक्स से लेकर के क्लास एट के लिए। सीडीपी से सेम है आपका, सीडीपी से तीस क्वेश्चन, लैंग्वेज वन, लैंग्वेज टू इसी तरीके से है जो मैंने आपको अभी बताई, तीस तीस क्वेश्चन। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा चेंजेस है, अगर कोई मैथ्स का टीचर है तो उससे मैथ और साइंस के तीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, और अगर कोई एसएसटी का टीचर है तो उससे एसएसटी के तीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये एग्ज़ाम हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में होता है, आप जिस लैंग्वेज में देना चाहें आप अपना उस लैंग्वेज को चूज़ कर सकते हैं। तो इसको पास करने के लिए आपको कितने मार्क्स चाहिए होते हैं हम एक बार वो देख लेते हैं। अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 150 में से 90 मार्क्स लेकर आना है, यानी कि 60%, और रिजर्व्ड कैटेगरी के लिए 150 में से 82 मार्क्स लेकर आना है, यानी 55% मार्क्स आपको लेकर आने हैं। तो ये मैंने आपको यूपी टेट के बारे में डिटेल में बताया है। अब मैं आपको इसका ये जो सिलेबस मैंने आपके साथ शेयर किया है, मैं आपको इसको ऑफिशियली जो पीडीएफ है मैं उसके थ्रू आपको दिखाती हूँ। तो सबसे पहले हम बात करते हैं क्लास फर्स्ट से लेकर के क्लास फिफ्थ के लिए जो आपका सिलेबस है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे पहला पॉइंट है बाल विकास एवं शिक्षण विद्या, ये आपका सीडीपी हो गया। तीस क्वेश्चन इस टॉपिक से आपसे पूछे जाएंगे। उसके बाद हम आते हैं, ये सभी इसके अंदर के टॉपिक है, आप इनको ध्यान से देख लीजिए। इसमें आपके क्या क्या पॉइंट्स आते हैं, बाल विकास, सीखने का अर्थ तथा सिद्धांत, शिक्षण एवं शिक्षण विधाएं, समावेशी शिक्षण निर्देशन एवं परामर्श, और ये सभी इसमें पॉइंट्स आते हैं जो आपको प्रिपेयर करना है। और मैंने आपको अभी बताया था लैंग्वेज वन आपका हिंदी होता है, इससे भी आपसे तीस प्रश्न पूछे जाएंगे। तो हिंदी में क्या क्या आपसे पूछा जाएगा इसके लिए देखिए, अपठित अनुच्छेद, हिंदी वर्णमाला, वर्णों की मेल से मात्रिक तथा अमात्रिक शब्दों की पहचान, वाक्य रचना, और ये सभी पॉइंट्स आपसे पूछे जाएंगे। ये सभी हिंदी के टॉपिक है जो आपको प्रिपेयर करने हैं। ये भी हिंदी से ही है, भाषा विकास तथा अध्यापन। उसके बाद लैंग्वेज टू में मैंने आपको बताया था इंग्लिश, उर्दू या संस्कृत, इसमें से आपको कोई चूज करना है। सो, अगर आप इंग्लिश चूज करते हैं तो आपको इन टॉपिक्स को प्रिपेयर करना है। ये आगे और भी टॉपिक्स हैं। अगर आप उर्दू चूज करते हैं देन आपको ये सभी टॉपिक्स को प्रिपेयर करना है। लैंग्वेज टू में भी आपसे तीस प्रश्न पूछे जाएंगे, और अगर आप संस्कृत चूज करते हैं तो ये आपके टॉपिक्स रहेंगे। भाषा विकास का अध्यापन, ये भी आपका टॉपिक रहेगा। गणित से आपसे क्या प्रश्न पूछे जाएंगे, तीस प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, आपको इन सभी को प्रिपेयर करना है। ये आपके गणित के टॉपिक्स हैं।
उसके बाद बात करते हैं ईवीएस यानी कि पर्यावरण अध्ययन की। इससे भी आपसे 30 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। विज्ञान, इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र एवं पर्यावरण, ये सभी इसमें इंक्लूड हैं आपके ईवीएस में। तो ये आपके हो गए ईवीएस यानी कि आपकी जो लास्ट यूनिट है उसके क्वेश्चंस और उसके टॉपिक यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो ये मैंने आपको बताया क्लास वन से लेकर के क्लास फाइव तक का आपका क्या डिटेल्ड सिलेबस है। उसके बाद हम बात करते हैं जो पेपर टू होता है क्लास सिक्स से लेकर के क्लास एट तक, उसके लिए क्या आपका सिलेबस है। मैंने आपको भी बताया था सीडीपी होता है, सीडीपी से आपसे तीस प्रश्न पूछे जाएंगे। ये देखिए तीस प्रश्न और ये आपके टॉपिक रहेंगे, आप इनको नोट डाउन कर लीजिए। और भाषा वन हिंदी, आपका हिंदी से ये टॉपिक्स आपसे पूछे जाएंगे। और अगर आप इंग्लिश चूज़ करते हैं, अभी हम लैंग्वेज टू की बात हम कर रहे हैं, अगर आप इंग्लिश चूज़ करते हैं तो ये आपके टॉपिक्स रहेंगे। Unseen passage, noun and its kind, pronoun, ये सभी चीज़ें आपके, ये सब टॉपिक्स आपके रहेंगे। अगर आपने उर्दू चूज़ किया है तो आपके ये टॉपिक्स हैं। संस्कृत अगर आप चूज़ करते हैं तो ये आपके टॉपिक्स रहेंगे। उसके बाद देखिए मैथ और साइंस से आपसे क्या क्वेश्चन है। मैथ और साइंस से सिक्सटी क्वेश्चंस आपके हैं। तो ये आपका जो है टॉपिक रहेगा गणित एवं विज्ञान, ये सभी आपके टॉपिक्स रहेंगे। ये भी इसी का टॉपिक है, गणित और विज्ञान का। ये विज्ञान का आपका टॉपिक है, ये विज्ञान में आपको यही करने हैं। उसके बाद सामाजिक अध्ययन व अन्य, इससे आपसे साठ प्रश्न पूछे जाएंगे। जो भी आपका सब्जेक्ट है उसके अकॉर्डिंग आप देख लीजिएगा। हिस्ट्री, अगर आपके पास हिस्ट्री है तो आपके टॉपिक्स यहाँ पर हैं, नागरिक शास्त्र, भूगोल। तो ये सभी आपके टॉपिक्स हैं। आई होप आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी होगी। इससे पहले भी मैंने काफ़ी वीडियोस अपलोड किए हैं जहाँ पे मैं आपको इसी तरह के एग्ज़ाम्स के बारे में बताती रहती हूँ। अगर आपने नहीं देखा है तो आप मेरे चैनल पे जाके डिटेल में देख सकते हैं उन वीडियोस को। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो so please do not forget to subscribe the channel.